and the recording has begun welcome to episode number 10 of this gameplay ठीक है last बार हम लोगों ने एक फार्म बनाया था फार्म बनाया तो खाना पानी इपना हो रहा था वीट ग्रू हो रहा था अब की बात पता है आईरन की सक्ट आवस सकता है ठीक है आईरन की बहुत कमी है और खाने की भी कमी है मेरा करेक्टर जब से स्पॉन हुआ तब से वादा पौासी कर रहा है ठीक है वह रती चल रहा है कभी इसका वो क्या गयते है, हेल्थ खाली रहता है एसका सिरफ कितना धाई स्टार है धाई हार्ट है, आज बच्चे लोगा खाराव्रा खिला देते हैं, इसके बास आगे चलते हैं इदर आउ आई दर आउ यह लो तुम लोग जा अपना प्रेम करो और तुम लोग जा अपन रहे go ओके आ भूख रहा है भूक马रा मरने द३ू इस बार का टार्गेट का इस बार का आशा में लूग कःजlı कि और आप पतय होंगा चर्थ जरोड ने वहन in ono श्र Member Wow इंपने विद्पब्लिक इबर बह्ें 및ट व्रिभन कामने डॉगा ने किस तरीके से चलता है ठीक है अपना देस कीस तरीके से चलाना है ठीक है कौन आधमी के पास क्या क्या पावर होनी चाहिए यह सब चीज़ जो होती है न यह सब चीजे सम विधान में लिखी होती है ok सविधान का काम यह है कि सब को बताना प्रधान मंतरी से ले करके ठीक है एक पुलीस को एक आम नागरी को सब का सब का आदमी को बताना कि बेटा तुमको ऐसे काम करना है तुमको ऐसे काम करना है यह जो चीजे बीए से बात है जिस किताब में लिखी रहती एक देस का उसी दे दिन 1950 में पूर्ण सवराज जीवस मनाया गया था, मतलब हर साल मनाया जाता था, लेकिन आज ही के दिन हम लोग इसको लागू किये थे, आज ही के दिन से हम लोग अपने आपको एक किताब देते, सविधान कहा कि भाया देश ऐसे चलेगा, अपने देश में उस समें 395 आर्ट अपरी कौन है, और हम लोग मूलभूत अधिकार क्या है, एक प्राइम मिनिस्टर का चैन कैसे किया जाता है, एक रास्टपती का चैन कैसे किया जाएगा, हम लोग कैसे appointment होगी, एक सुप्रिम कूट के जैज की, ठीक है, डिस्टिक्ट मेजिस्टिट के पास मन्दब क्या क् अलाकि पूरा डिटेल में नहीं बताया गया, उनके लिए अलग चीज़े हैं, बट ओवर अल बता देगे कि अल इंडिया सर्विसेज क्या होती है, ठीक, एक बात याद रखना फादर ऑफ जो आई-एस ऑफिसर होते है, फाइर फादर ऑफ सिविल सर्विसेज, आप बूल आपका पड़ाई में फादा होगा, नंबर आयागा, आठ मजा भी आयागा, सब चीज़े होगा, ओके, आरे यार खाने की बहुत दिक्कत हो रही है, यार क्या क्या जाए, बहुत जमिला हो रहा खाने की, भुखमरी भी तक कत्म नहीं हो रही है, चलो ठीक है, तो हाँ, हम हम यह बता रहे हैं कि हम लोग को सभीधान का जरुवत इसलिए पड़ाते को तुमको बताते हैं, हम लोग रिपबलिक डे मतलब मनाते क्यों है, रिपबलिक डे गंतंत्र तिवस मनाते है, गंतंत्र होने का मतलब यह है, कि आप से हमारे उपर किसी का हुकम नहीं चलेगा, गंतंत्र मतलब है कि भりआ हमारा देश है, हम इसको अपने हिसाब से चलाएंगे, कोई अंग्रेज हाकर नहीं बतायागा, ठीक है? पहले क्या थै कि हम लोग को देशाजाद नहीं था, जब देशाजाद नहीं था, अंग्रेज आके रिप बताने लुपे यह तो हम यह करव तो जो सम्विधान दिया ना तो सम्विधान जिस दिन से लागू होने शुरूआ उसी दिन को हम लोग कहते हैं हम लोग सम्विधान 26 नौवंबर 1904 मल्द टिनिटी शिक्स नौवंबर 1949 को ही बन गया था लेकिन पूंड सुराज दिवस लोग का बनाया जाता था हर साल 26 जनौरी को तो हम लोगों ने सुझा कि भीया जब 26 नौबर तक बनी गया है तब जनौरी तक रुख जाओ अगले साल अगले साल से हम लोग अपना सविधान लागू कर देंगे अपना सविधान बहुत ही दुनिया का सबसे लंबा अगर जो written किताब सविधान है तो वह है अपना देश का सविधान ठीक है अपना देश के सविधान में 1.46,00,00 करीब मतलब की डेर लाग सब्द लिखे गया है अपने सविधान में अपने सविधान कई सारे देशों से लिया गया है उसमें मूलभूत अधिकार होते हैं बेसिक फंडमेंटल राइट्स होते हैं जब आप पुलिस वाले को देखते हैं तो डरने की बात नहीं ठीक है हम लोग इस सविधान कुंडगरती जो करते हैं उनको आप क्वेश्चन कर सकते हो ठीक है अगर अधमी करेगा कैसे अगर जादमी को नॉलेज इन नहीं होगा तो क्वेश्चन कैसे करेगा ठीक है इसलिए उबने बोला है कि बढ़ाय लिखाई करो यार ग्यान की गरीबी सबसे बड़ी गरीबी ह होती है ठीक है अगर जो आपको पता ही नहीं रहेगा कि अपना देश कैसे चलता है अपना समाज कैसे चलता है तो आपको तो को यह कोई भी चूना लाके चला जाएगा कोई पुलिस वाला उठाके लॉक अपना दायरा है ठीक है पुलिस वाले के पास एक ऐसा नहीं कि किसी की तो अरे यार यह लोग तो आना शुरू हो गए हाँ तो हम यही कहना चाहर है आपको कि आप देश दुनिया को समझो पढ़ाय लिखाई करो पढ़ाय लिखाई का मतलब यह नहीं कि नंबर आ गया बास बैड़ा कंपलेट आप क्या करना है ठीक है वो नहीं होती है पढ़ाय ल अरे यार कोई बात नहीं पता है यह डेथ होना जरूरी था अगर जो डेथ नहीं होता ना तो फिर क्या होते बार बार हंगर बार नुक्सान होते रहता अब मेरा फिर से फूल हो गया ना अब हम चलते रहेंगे ठीक है चलो कोई बात नहीं तो हम कहना चाहरा थी कि हम लोग और एक महिला को concretic करने के लिए एक महिला पुलीस वाली है कि मरदा रोलएवाल न फुलीस वाला न यहा तकता टीक है तो बहुत सारे ऐसे नौलेज है बहुत सारे ग्हान की बात है अगर जाग आप समझोगी न तो आप आपको दिक्को तो यह तो ही रहती रहती कि चीज़ों को समझो और मेरा स्ट्रीम देखो यार वीडियो देखो लाइक करो सब्सक्राइब करो आगे बढ़ो सब्सक्राइब करते रहो लेकि थोड़ा सब जल्डी एडी करो यार इतना बेतो थोड़ा स्पीड कम है इतना कम है कैसे होगा आपको बहुत सारी चीज़े इंटरेस्टिंग चीज़े बता होने है जैसे कि आपको कोई अरेस्ट काता है अगर पुलिस वाला एपको रहासत में लेता है तो आप क्या कर सकते हो कि आपके उसके बोर्ट से होती है कि मेरे मेडिकल जांच करो मेरे मेडिकल जांच करो कि अभी हमको कोई दारूरी नहीं पी है पता है अगर जब दारूरी पी के कोई क्राइम करोगे सराब के नसे में अगर जो कोई क्राइम करोगे न मिला है ठीक है तो यह सब चीज़ आपको समयनी होंगी अगर यह सब चीज़ नहीं समझोगे तो आप मतलब फिर प्रॉब्लम में रहोगे अंधिकार में रहोगे कोई आपको कुछ भी काट के चला जाएगा आपको पता है कि अगर जो आपको कोई अरेस्ट कर रहा है तो आप उसको यह बोल सकते हो कि हमको अरेस्ट कर लो ठीक है जो भी हो पहले बाद तो बहुत सारे cases में आपको warrant दिखाना पड़ता है पुलिस वाले को कि भई हम यहाँ से warrant लेकर के आया है तब आप हमको arrest कर रहे हो लेकि पुलिस वाला अगर तुम्हारा मतलब कि non-billable warrant जैसा कुछ अगर जो ले आया है ठीक है और तुमको कोई arrest कर लिया है तो तुम पुलिस वाला को भी बोल सकते हो कि हमको अपने घरवाले को सूचना करने दो कि हम arrest हो रहे हैं राइट नो और पुलिस वाला का पता है कानूने यह मतलब की एक उत्तर दायत है कानूने उनकी जेमेदारी है कि वो पुलिस वाला तुम को बोले कि तुमारे ऐस्ट कर लेको अगर जैनकारी नहीं होगे तो फिर दिक्कत हो जायाएगा को तो कहां गया मेरा सवान यार कहां गया तब से दूनरे मिलनी रहा है दिमाखरा वुरा वुरा वेरा थे कोडिनेट सब लगाता में हुए हमेसा ओन करने मेरे कहां से यहां यहां जुद कर दो गार को जो आलां किया है। व्लत ओनल जो मैं अपने देशका पुलिस के से काम करता कर थे हैं भारती दंडेक संगीता इंडियन पिनल कोड के तहत काम करता है और पुलिस वाला जो आरेस्ट औरेस्ट करता है या पर जो एकसस लेता है वो CRPC क्रिमिलर प्रोसीजर कोड के हिसाब से काम करता है ठीक है तो अरे वा मिल गया समान थैंक गॉड ठीक है तो अगर जो आपको पत परिषान करते लेकिं जनरलीवालो को परिषान नी करता ठीक है वकील वख पता कि ऐसा इनको टहलाएंगे सफ्रा को इनको टहलाएंगे कि यह हमको अरेस्ट करना ही भूल जाएंगे ठीक है तो इसलिए दिखने लोग काहिस सारे लोग अपने गाड़ी के पिछे लिखाते रहते हैं वह एड़ोकेट हैं वकील है यहां पर वहां पर तो अगर आप वकील नहीं हो तो कोई बात नहीं लेकिन अगर जानकारी रहे हैं कि अपना देश दुनिया समाज कैसे काम करता है ना तो फिर मतलब जिन्दी की थोड़ी असान रहेगी अब जैसे यह बात है कि कोई बी लड़के लड़के रिच वाली-गुमर आगाके हैं तो मतलुक है ieूंस कोई आणून है नहीं कि तुम इसको करने करते हैं बोलते हैं के तुम चलो यहां धाने यह चलो यह चलो इसके बारे हम आपको बाद में डिसकसन करेंगे इसा इसा कोई कानून कोई पेसे हैं अगर पास अधार घ्राट है तो पुलीस बाद को कुक नहीं है लेकिन लोग समझते नहीं है, लोग मतलब confused रहते हैं यह वो और यही करण होता है कि उनको problem होता रहा था, ठीक So, try to understand it, अपने देश का कानून को समझो, अपने देश के समविधान को समझो और powerful जैसा फिल करो, और देखो कितना must scenery यार मनिदार है, ठीक है आज दसवा दिन हो गया है, दसवा दिन हो गया है मेरे को वीडियो रिकॉर्ड करते हुए, और yeah, it's kind of मेरे को मज़ा आ रहा है at least, subscriber भी बढ़ रहा है, लेकिन थोड़ा और ज्यादा चली वोड़े तो अच्छा लगे लाला चारी है, लाला, view भी मेरा बहुत बढ़ा है, मतल गया है, तो मतलब उतना नया नया है, तो मेरे को प्रता है क्यों उतना जादा है, मतलब कि वो interesting धीर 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 आएगा, और बहुत सारी improvement हम कर भी रहे है, तो वह मज़दार चीजह है, बस आप साथ में बने रहे है, लगे रहे है और subscribe करते है, ठीक है, knowledge की बाते बहुत सार साथ साइन्स तो सही है, चलो साइन्स अची बाते साइन्स तो तुमारा नंबर आएगा बगरा बगरा होगा, लेकिन, लेकिन भाई मेरे, अगर जो खाली साइन्स के बारो से बढ़े होगा, तो काम कैसे चलेगा, आपको तो फिर वाक्तिरू कितना सुन्दर लग रहा है, म मजा हा रहा है, रिली लाव इट, तो आप खाली साइन्स के बारो से बढ़े होगा, तो काम चला मुस्किल है, आपको देज दुनिया के समाज के बारे में पता चला, आपको भूल के बारे में पता करना पड़ेगा, आपको पता होना चाहिए कि या कौन सा चमी कोस्मिर का, क्या यह पलते हैं, तो के प्रदेश का पता है, हर स्टेट का अपना का प्ना ह का ही होता है, सर वीसेश रहता है, जैसे लोग को बोलता है, SDM बन गया है, कोई बोलता है, DM बन गया है, है SDM बन गया है तो DM का मतलब क्या होता है हमने भी किसी जवाने पे थोड़ी बहुत तयारी शुरू करी थी यूपी ऐसी लेकिन पिता जी ने फैमिली वाले ने फोर्स किया बोला कि बेटा तुम जल्ली कमाओ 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 अरे यार जब कमाने लग जाओ तो फिर कहां से तु एक नूट को यार ठीक है उसमें इस बताता है कि अपना देज वनिया समाच कैसे चलता है हमने उसके नूट्स भी बहुत सारे बनाये थे इंफेक्ट हमने वो किताब खतम कर दी थी हमने किताम पता है दिवाली के दिन वाली किताब कर दो पड़कर के तो या मेरे को दिन वाली के बारे में थोड़ा बहुत जानकारी है आप हमारे वीडियो देखते रही है ना वीडियो देखते हुए आप एत्व बहुत ही मतलब क्यानी बचाओगे ठीक है या अधिक पड़कर चाहिए वगरा वगरा चाहिए और हम चाहते है दो अंडर्ग्राउंड जा सकते हैं कि मेरे अंडर्ग्राउंड जा लेका कुछ मन नी ये कुछ खासा अई डों तर यह स्पेसिफिकली वांट गो उंडर्ग्राउंड राइट तो आपको चीज़ भी समझ में आनी होगी की चांद अपना चांद जो है ना कई सारे आसपास करेंगेंग जोनगेंगेंगेंगेंगे कोमी चांद शारी यहां करेंगेंगेंगेंगेसे लिजोत आपका काया थिकरेशमीर शेय tutte कारण है कि हम लोग हम लोग नहीं पता है संन के राउन्ट ना Sen b히 घूम है बत बता है Sun b히 ghoum रहा है Sun के आसपास Ace गूम रही है अर्थ के आसपास वह Moon घूम रहा है ठीक है तो आपको जो стро अपना मतलब की जिओग्राफी अब एप साहिंस किता पड़ाया जाता है कि सब एक ही प्लेन में हैं कोई प्लेन में नहीं है पता है सन कहीं है सन कहीं है और वो क्या बोलते हैं सन भी मूब कर रहा है आर्थ भी मूब कर रहा है सब चीजे मूब कर रही है तो यह यह बरह में मत रहना अब मरना अरे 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 मुर्गा नहीं मर पा रहे हैं तो यह बरह के बारे में पताएंगे, तो तो टोनी नहीं है, लेकिन को निकालेंगे Märon मैं को चाहिए और मेरेकnd बहुत सार क्ना चाहिए और मेरे को बहुत सीचा Стप पोठेके है तो बिजसे बमेगा को क्यों बिच में पेगा है खेंगे हम लीट हमागत ब्लायु love या एट सा नेधर फोडल श्याला बड़ाय का और नेधर पोडल मिल गया ठीक कॉन सा मेर भाय वाय ओके आजा ठीक है नेधर पूटल मिल जाए गहां पर कुछ बढ़िया मस्ट इंचैंट गोल इन एपल अग लिस्निंग मून स्लाइस कोई बात ने भी चल जाए गार ओई भी ऌर डर्ट user कर लेते हैं डर्ट यँहां पर user कर लेंगे और यहां पर इसको करें गोल्ड व्लॉक ब्लोग कर लेंगे उच अरे यार आ अंक इसके लिए दॉभलय निखिए ऑड़ ऑस कोई और मैटल है भी तो नहीं ना अ gran rag*** यहां विद म मिलग कि चाहिए हमिन पयम लोगत यहां पर बाद में आएंगे बट फिलार कलते हैं से अट लिस्ट वी एब देस ऑ आप लाइट यहां से लिए बाद में चलते हैं पर देख लिए पर पर ली केपस रहे हैं पर नहीं तो है अब आपको समझा है कि 26 जनुरी के मना जाते हैं 15 अगस को हम लोग आजात हुए थे और 26 जनुरी से हम लोग अपने आपको समविधान दिये थे ठीक है समविधान हम लोग को बताता है कि पता है एक अपने देश में सबसे ज़्यादा पावर प्राइम मिनिस्टर के नहीं है प्रेसिडेंट की है ठीक है प्रधान मंत्री के पास प्रधान मंत्री इस देश का याद रखना मंत्रियों के मंत्री को कहते हैं प्रधान मंत्री में बात याद रखना ठीक है अपने देश का प्रधान मंत्री बहुत पाउरफुल है पाउरफुल मतलब कम पाउरफुल नहीं पूरा देश जो घूमता है न एक एकसिस पे उसको कहते है हम लोग परधान मंत्रे ठीक है परधान मंत्री के पास मतलब इतनी पावर है पूरा देश का एकदम भार है जिम्यदारी ये परधान मंत्री के उपर के Council of Ministers, Prime Minister के साथ मिलकर के Direct करेंगी कि तुम यह करो, अपने देश के राश्टपती के पास पावर नहीं है, ठीक है, हाँ, राश्टपती के पास पावर, पावर का वो पूछ सकता है परधान मंतरी को कि अपना Majority मदब कि अपनी बहुमत मदब बताओ, तुम लोकसभा में ब पाता, तो परधान मंतरी को अपनी कोर्सी छोड़नी पड़ेगी, हमने जब अपना देश का मदब राजनीती साह से पढ़ा, तो हमने कहीं सारे चीजे पढ़ेगी, हमने यह पढ़ा कि एक रास्टपती को कैसे अपने पद से अटाते हैं, रास्टपती को कैसे नौकरी से निकालते हैं एक Supreme Court के जजज को कैसे अपने justice को कैसे हम लोग निकालते हैं लेकिन हमने ये कहीं नहीं पड़ी कि एक प्रधान मंतरी को कैसे उसके post से अटाते हैं प्रधान impeachment कहते हैं इसको English में तो एक चीज़ समझ लेना कि जो प्रधान मंतरी होती है जब प्रधान एक बार उनका काफिला गुजरते हुए देखा था हमने तो उसमें वो लगा रहा था क्या कहते है सैटिलाइट लगा रहा था प्रधान मंतरी का जो blood group होता है वो blood group का जो खून होता है उनके गाड़े में पहले से मौज़ूद रहता है ठीक है दुनिया बार की चीज़े रहती है प्रधान मंतरी देखो अकेले है लेकिन उनके पीछे पूरी की पूरी एक टीम रहती है और टीम रहनी जरूड़ी भी यह भारत का प्रधान मंतरी है तो सेप्टी बहुत जरूड़ी है सेप्टी के बिना कभी भी मतलब जान पर खत्रा आ सकता है ठीक है प्रधान मंतरी के जो गाड़ी होती है अभी से बुलेट प्रूफ होती है तो मतलब की ये सब चीजे बाते तुम पहले से जानते होगा ठीक को नया चीज जिसमें बताने के लिए नहीं है कि यार अभी पता बहुत अंदेरा है कुछ दिखी नहीं रहा है खाला कर दो गगाँ अब आया कीड़ार है अपने देश मेंना एक फॉपर एक स्ट्रक्ट्चर को इतना बड़ा देश चलाने के लिए ना एक प्रपर एक तरीका चाहिए होता ऐसे नहीं हाँ आया है बाइस है कि जिसको जो मन में आरा सो करे जा रहा है ऐसे नहीं जबाब बड़े हो गए फिर बड़े हो यह भी हो गए तो समझ जाएगा कि जो चीजे होती है ना एक लोटको यार लिख रहा हो मंद बद्धी हमको सिखाएंगे तो पता भी बैटा तुम्हारा जितना उमर है ना उतना माइन ग्राड में हमारा कवार है ठीक है हमको मारने आ रहे है अज़्चीजे हम करके छोड़ जो तो मेरा भूलने पर ध्यान रहाता है तो तो गोली चला रहे है तीर चला है बेग्द चलो इधर टयालते देखते साथ कुछ मिल जाएं अच्छे वहां कुछ दिख रहा है क्यों ठीक है तो हां तो हम तो यह करे थे कि अपने इतना बड़ा देश को चलाने के लिए कई सारी चीजे चाही होती है कई सारे रूल चाही होता है प्रोटेक्शन चाही हो अब लोगें अगर जो कुई मतंपनी का यार कोंपनीयो को सेट आप Tapi अब लोगेंश संवाजना कि पर्धान शारती को लिवगेंश मतना कीपडान मंत्री को जो कुर्सी होती हो असान है प्रधान मंत्री के पास पावर रहता है लेकिन याद रखना अपने देश में किसी को जितना पावर मिलेगा ना जितना भी पावर मिलेगा उससे कई गुना जैदा टेंसन उनको मिलेगा ठीक है क्योंकि पावर उनको कोई नौका रखने हम उत्वे diret Jia सेर्ड नंबर पगार सुप्रीम कोट का जज़ान नहीं kgγे उप्रास्ट पती उन्हें घृता है अच्ट प्रेम जब वह ऑघ जेए उपघ्टपति घृत नहीं है उन इस좌 नम्हें इन और एक प्रीघ्व तीप ज़ेशी आठीक है सुप्रीम कोट का जो चीफ जस्टिस है वो यह सब चीज़े समय लेंगे तो यह सब चीज़े समय लेंगे तो आप कहने के लिए बहुत सारे पाद है एट और्नी जेनरल ऑफ इंडिया है जो अपने देश का केंदर सरगार के तरफ से सुप्रीम कोट में मतलब की बाते रखता है हमको प्रॉब्लेम हुआ है तो सरकार किसको बुलाएगी बताने के लिए कि बटा तुम तुमने डिसिजन क्यों लिया तो अपने सरकार को कोई अकर जो रिप्रेजेंट करता है ठीक है अपने सरकार को मतलब रिप्रेजेंट करता है अपने सरकार के तरफ से कोई अगर ज लोग जाएंगे वहां पर दाखिला करेंगे सुप्रीम कोट में जैसा उनका हो सुप्रीम कोट में जाएंगे तो सरकार के तरब से जो आदमी आएगा सरकार का पक्च रखने के लिए उसको कहते हैं लोग एटार्नी जन्रल फिंडिया ठीक है आगे जलके जब आप यह पॉलि मेरे को उतना ज़्यादा हिंदी तो नहीं आती है सब चीजों की बारे में बटर अफिलाल के लिए पितना समझ दो कि अपना देश जो है वो प्रॉपर एक स्ट्रक्चर में बना हुआ ठीक है इतना बड़ा देश कोई ऐसे आए बाए साय नहीं चल सकता ठीक है उसके पीछ ज्विडाहन लिखी नहीं गई है वो भॉली भीड़ाहन है ठीक है जहा हम जानते है प्रे-टी इन नि तो और हाँ आपने देस का संविधान कई सारे सोल जेसे लिया है हम लोग उने मूल भूत अदिकार कहीं से लिया तो हम लोगे ये बाइक एमिर्टेन के संविधान से लिया था तो मलब कहने के मतलब ये है की एक जो देस हम लोगों कई लोग बोलते हैं चोरी का सम्विदान है, चोरी के नहीं है इस हिसाब से तो तुम बहुत सारी चीज़े चोरी कर रहे हैं, तुम जो टूथपेस्ट करते हो कोलगेट की, ठीक है, कोलगेट भी मन्दब कई और देश से आया है, तुम्हारे देश की तो पैदावार है नहीं कोलगेट, कोलगेट इंडिया की कमपनी तो है नहीं, तो तुम्हारे जब दिन की सुरवात ही होती है, चोरी के समान से, तो तुम दूसरे को चोर क्यों गए रहे हो, ठीक है, कलो बोलते हैं जिसको लोगों को तो आलोचना करनी है, लोग बोले हैं कि देश का सभीदान ऐसा है, देश ऐसा है, देश ऐसा है, भाया, हम मान रहे हैं, हम लोग के देश में गरीब ही है, अभी भी बेरुजगारी है, महंगाई है, और बहुत जादा सेक्यूरिटी नहीं है, सेक्यूरिटी है, लेकिन बहुत जादा और सारे मतलब चाइना से कंपरेजन करो, या फिर अम यहीं कि हम लोगों से भी निए कई लोगों ने सीखा ठीक है लोग जो यूपी आई समझ रहे हैं इतनी पीमेंट होती है इतनी मतलब वर्ल्ड रिकॉर्ड एक तरीके से कई सारे दे सम लोग का UPI को मतलब जैसे सुना है मनी के रसिया में भी UPI सिस्टम ऐसा करने का उनका विचार है ठीक है आधे मां प्राशम टार लग्त है तो हम लोगों लोगों हमारे में से कुछ सी करके के तो सीखना का तही किसी से को चिछ को सीखना घ्यान लएना उसआर कि चूरी कहना का थैक है तो ये से दिमाग से मदब लोगों को मेंडिलीटी हटा देनि चाहिए कि हम लोगों को अदेश हैना देश में बहुत प्रॉब्लम की कमी नहीं है ठेक अब हम कली देख रहे थे वीडियो देख रहे थे एक बच्ची बता है, एक बच्ची रोट के किनारे वाधब ढूलक पीट रही थी, ठीक है? इस साल की बच्ची थी उसके रोट के दूसरे पार 8 साल की उसी के भेहन थी, ठीक है? वो भी बचारी किसी तरीके से कोई छोटा से डमरू जैसे कुछ ऐसा बजा रही थी ठीक है बजा रही थी ठाकि लोग आखर कि कुछ दे दे भीगना बागना पड़ी बच्ची रो रही थी जोड़-जोर से उसके आस-पास कोई था नहीं बतानी कोई दूर से कोई वीडियो बना रहा था तो बच्ची बहुत जोड़ जो रही थी भूख लगा होगा मेभी उसको ठीक है खाने के लिए उसके पास खाना नहीं था विचारी बचले डोलग बजा भी नहीं पारी थी सही कि इसको भूख लगा होगा था ना उसको कैसे उसके लगारों कई सैंगीत निकल दिया थी कि बाराँ थी 64 से निकाल दिये गए खाओ अब Google ऐसी कंपनी है जो की बहुत ज्यादा मतलब की जॉब सेक्रिटी रहती है ठीक है लेकिन वहां से भी लोग निकाल दिये गए ठीक तो मतलब यह तो मंदी उंदी चारी है तो मेरे कहने का मतलब है अरदेश में भी बहुत गरीब है कई लोग मतलब की भूके मरते हैं अरदेश में भी बहुत गर्वाइब का थीक है तो मतलब की मलोग दस रुपए का अलूली है ना तो तुमको बेचेंगे चालिस रुपए अगा ठीक है तो भी चुलियों को हटाना जरूरी है ठीक है सरकार कोशिस करती है सरकार हर साल रूल आती है कि भाया ऐसे करेंगे तो इसलिए लोग ब्रस्टाचार करते हैं लोग सोते हैं कि यार चितना लूटिना लूट लोग क्या पता हूँ नहीं अगले बाती है मतब जो पार्टि के जाते है हां ऐसीमेदार के नहीं करती आ लेकि मैं इसा के पावर का काम को नहीं करूंगा मैं ऐसी सुचना है तो बशे मते अपार लेकिन अब आपको भी पता है कि अपना देश्का हाल के है, ठीक, तो ऐसा नहीं कि हम लोग देश्के पास चलिंजिस के प्रॉब्लेम भी है, ठीक है, लेकिन अब हम इसके उपर हैं जीमेतारी कि हम लोग नीए पीधी लाए है और हम लोग चीजों को बदले, बैतरीन, को सिस करते हैं हम अपना पार्ट प्ले कर रहे हैं बाध है की अ देखो किता मस्ट संविय यह हैं हम अपना प्ले कर रहे हैं हम थोड़ा और सिखें समझे और देश के बाद समझे हम लोग पाष और देश है थे वी है फो लुग पात जुनिया में इतनी सारी चीजे है we have so much in लोग इक्स्ट्रा चुरी करने में लगे हो है। लोग सोते हैं कि कहां कितना जोड़ी कुरा लें किसे अगे बढ़ जाए तो या इस थिंग नेड स्टॉप धिस थिंग काई बूंस ते शाप ठीक है। वह पता है वह वीडियो आमने देखा था है तो हमने देखा थे कि वहाँ पर जो बच्चे है ना मतलब रो रही है थे वो यार बहुत एक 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 बच्चे को हमने देखा था कि क्या बोलते है अभी जहां रही रहते यहां पर हमने देखा थे कि ठंडी का मौसम था वो बच्चा ना बहुत भारी सा रजाई बहुत बारी से रजाई बच्चा उठा करके वहां पे लेकर आया था क्या गाते हैं बहुत बारी से रजाई उठा करके बेचने आया था बोला था कि कंबल ले लो कंबल ले लो यार वो जो मतलब की रजाई उठाने में जिसको मतलब की इतना मुस्किल हो रहा है उसे पेट का बोच कैसे उठाएगा ठीक देख रहा है उसे नमने देखा यार कि चुकि हम पता हम चत पे थे अपना हम चत पे थे तो हम देखे थे कि एक लड़का आ रहा है वचारा रजाई ले करके और सोच रहा है कि उसको बेच दे किसी तरीके से तक ही आज के खाने का जुगाड हो जा अब शुख आप चला जा जाएं क्यों अ मैं जाने में अधर यार अरी सबस्सक्राइब बना लेना चाहिए था क्या ज़्यार मेरे को बना लेना चाहिए था वह यार बेड ठीक है बड़ बना लेते तो यहां पर इतनी सारी मतलब के रात में हमको नहीं रुखना पड़ता ह तो मतलब आज हम थोड़ा सालका सी इसलिए करने लगे क्योंकि आज है अपना मतलब के तरीके से घंतन द्रिवाद दिवस की मेरे को बहुत सारी चीज़े याद आने लग गई अब बहुत ज़्याद वह आदमी नहीं है कि मतलब सुपर देज भागते हैं अरे मात तुझे सलाम वगरा वगरा नहीं है बट एक वो होता है वे घृत्व नीचे तो मतलब एक बार सोचते हैं कि अपना बाकी सारा देश कितना आगे निकल गया है ठीक है बाकी सारा देश में मतलब थे होता है कि मारे पास खाने के लिए नहीं होग्ष होग्य होग्य है इक मिनटन को पता हैं ऐसा करते हैं हम लोग क्या कोड़्नेट है 213 koleör चलना होगा इस समय चलना होगा इसका मतलब यह है तो यार यह भी कम हो 80120 सक्यों अग्वाटा को यार तो यह तो मेरा मेरा यह ठीक है मैरे खाल से हम लोगों चलना है तुआ तुआ टौर्थ पॉस्टिव एक्सेक्सिस ठीक है चलते ठीक थोड़ा सा अंदेरा हो गया है लेकिन कोई बात नहीं अरे जोम्बी हमको तो लगता है वो आगया क्या गात़े यार इस डिरेक्शामें चलते हैं क्यों इस डीरीक्शामें चलते हैं अपना करते हैं ओके बात जाओ, जाओ तो आपको ने कितनी सारी शीज़ बताए आज आपको सम्विधान के बारे बताए अपना देश का थोड़ा बहुत एक आईना दिखाया की कैसे चलती है फिर भी हम लोग देश बहुत आगया ठीक है हम लोग दिस में पांच भी सबसे बड़ी एकनोमी है ठीक है तो यह कोई न लोग ने हमें गुलाम बनाया था अंग्रेजियों ने हमें गुलाम बनाया था हम लोग ने अंग्रेजियों को पिछाड करके हम लोग हम लोग अंग्रेजियों को पिछाड करके उन से आगे हम लोग अर्थ वेवस्ते में आगे किसी भी देश की स्ट्रेंद बताएं किसी कि देश की इकनोमी बहुत सबसे ज्यादा पारफुल चीज़ होती है अगर जो आपकी आपकी इकनोमी है किसी भी कंट्री की इकनोमी अगर जो मजबूत होगी देश आटोमेटिकली मजबूत होगा जब लोगों का हेल्थ केर होगा जब लोग बीमार नहीं पड़ेंगे अच किसी भी देश के पता है तुम बोलो कि अरे अमेरिका के पास बहुत बड़ ज्यादा प्रमाड़ूबाय में है नुक्लेर बम है ठीक है या पर पाकिसान के पास बम है चाहिने के पास चलो बम है हमने इस मजब नहीं बेना कर रहे ठीक है लेकिन बम एक मात्र वह पैमाना न नहीं है किसी भी देश के स्ट्रेंद का ठीक है अगर आपको खाने के लिए खाना न लोगों ने हार्ड किया ठीक है हाड करने का मतलब यह कि थोड़ा सभी को कहीं चूट लगे तो हम लोग फास के रहा गए लैंड इसलेम को पसंद नहीं है ठीक लैंड पे आने का मतलब यह कि यार चारों तरब से मॉप्स आ जाना और फिर यह मतलब आगे बढ़ना तुरह मुस्किल होता ठीक तो हाँ हम यह कह रहा थी कि, एक मंदो हो टॉट पॉस्टी वैंक्स, इधर जाना है अंग लोगो इधर जाना है तो इधर कैसे चलाएग को इधर से आ ही रह थी यह लिकिन कुछ भी नहीं रहा थे टिक चुमार इसके बाइं हम बहुत बात करेंगे जो लोग मतलब की सौधी अरीविया जाते हैं उमान जाते हैं वहां के लोग मतलब I'm not going to die today हास तुम नी मरेंगे कहां कहां से आ जाते हैं साम मूँ उठा के ठीक हाँ तो हम क्या वो लेते हैं एक नटको यार इसको ऐसे करो और इसको तुम कहीं कोई क्रीपर उपर ना जा एक हाँ नोटको यार तो Onda करी ने किया मूटगना थूड़ना यार सेनक हो फाल्या मैं इसको फूर्ल Ellisत जैड्या करहां आज किन उढ्री पोसिवल्र दील लिएट रुकर वो द्ffentlichकों की वह बना सब्दा वाहीं स्गेक तुन यह जब तक कि नाइड विजन पॉसन लाओ ठीक नाइड विजन पॉसन अभी फिलाल के लिए नहीं बनाएंगे दो आइरन हो गया है हम लोगे और आइरन चाहिए होगा एरन मिलने के बाद से विए क्या करेंगे वह बनाएंगे गदें त। यह सबसे ज़ादा सोना है किसके पास है दुनिया में में सबसे ज़ादा सोना या उमेरिक king अमेरिका के पास ठीक है आम तोर पो फील मतलब की सोना आ और उसके जिकन लंबर पर है से किनलने मेर पर है जिल सब देस हैं उनके पास दोजार तीन हेजाब होना यह लेकिन अमेरिका पास अश्चाल टान मेरीका कराता है यह कारनि के क्या चलता है क्यों अमेर्稅 का नियुक्त पामीरे Cape रूम एक चलता है यहां के अमेरिका के बैपस बहुत सारी चीजे हैं यह और सब देंसों के पास नहीं यह SM पास NASA है दुनिया में देखने जितने भी रिसर्च पेपर पब्र्लिस होते है जिनरली ओर NASA हिसे नासा ही पबरिस करती है ठीक है अपना इसरो ही लगी है इसरो कितने सारे पेपर्स जो होते है कितने इसरी पर इस आरे उनिवर्सिटिस जोंप बड़े-बड़े चीजे-क्यों है? इतने नामिगृ-द भख पहले आजदी आगे तौंकि यार, अमेरिका ना, मतलब, पहले आज़ादी मुल गया था। तो उसकी कारण उनका दिस आगे निकल गया हम लोग को आजाद हुए कितना हो हम लोग 1947 मा जाद हुए और अभी चलना है 2022 में तो उतना यदा टाइम नहीं हुआ आजाद हुए इसलिए हम लोग अभी भी पिछड़े हुए हैं कई सारे चीजों में कई सारे मामलों में लोग पिछले वह हैं लेकिन अभी भी है उमीध है कि एक दिन हम लोग के वर्ल्ड कर रियल सुपरफार होंगे है जो चाइना वी जह है हम लोग को मदल हम लोग को मारते रहते हैं कि कितना सारे है ओना हम लोग सबक सखायेंगे ठीक है पता चाइना में कितना खरा, वाला अब्य पर जाने मन नहीं करता तो सरकार उनको जबरदस्टी भेसा है उनके हेलमेट में ऐसा ऐसा बम फिट करवाद दिया गया है कि अगर जो तुम छोड़ोगे लडाई तो तुमको हम बटन दवा देंगे और मर जाएगा ठीकल पर मदब की पिछले महीं के राउंड हमने ये तो तुमको कोई और सुकसे विदा ही नहीं मिलेगा तो अपना देश का आलत बहुत सही है विलाल के लिए हम लोगों को सरकार जबरदस्टी नहीं कर रही कि तुम ऐसे करो तुम ऐसे करो ठीक है तो कभी भी मतलब इस बात का मतलब दिमाग में मतलत रखना कि चाइना पाउ पॉली से छिड़ा जा सकता है और पिछले महीं नहीं सुना भी था कि कई लोग मतलब अंडिया का गाना को लेकर के चाइना में प्रोटेस्ट कर रहा था ठीक अभी हम चल रहे है वापस ठीक है और देखरों कितना मस्त है यार बर्सात हो रही है अके लिए कुछ दिख नहीं रहा है यार क्लियर कट 80,120 था क्यों अरे कहां आगे यार मतलब कहीं खो तो नहीं गए तो कोई बात नहीं लोग अपना चलते रहेंगा ऐसा नहीं है कि खो जाएंगे लोग रिवीन है क्या वाव कितना अंदेरा है बाप रे बाप ये एपिसोड खली भींगा भींगा था क्यों ये एपिसोड अं मुच वेट ठीक है ओके तो आए थिंग की वी अर दन फॉर दे फिलार के लिए हम लोगों के लिए इतना ही कई सारे नौलेज के बाते ही कई सारी बाते सेर करेंगे तब तक के लिए मिलते हैं थैंक्यू एंड बाई